नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक और नए video में। तो आज फिर से लेकर आई हूँ एक कबाड़ से जुगाड़। तो ये है मेरे पास कूलर का स्टैंड जो बिल्कुल ही बेकार हो गया था। ये कूलर जो ख़राब हो गया था, जिसमें जंग लग गई थी, तो ये पानी की टंकी है जो कूलर की होती है, जिसमें पानी भरा जाता है। तो उसको मैंने अच्छे से निकाल लिया है कूलर से। और साथ ही जो इसमें लगाई जाती है टटिया, जिसको हम लोग टटिया बोलते हैं, आप यहाँ पता नहीं क्या बोलते हैं, कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि जो पानी ठंडा करने के लिए होता है उसको क्या बोलते हैं। तो ये इस तरह का होता है। तो ये नई थी, ज़्यादा ख़राब नहीं हुई थी, क्योंकि पानी से ये ख़राब हो जाती है, तो वो ऐसे नहीं थी, अच्छी कंडीशन में थी। तो हमने देखी ये कूलर था, तो उसको घर पर ही काट कर इस पानी की टंकी को निकाला है। तो ये कूलर का ऊपर का भाग है, ये नीचे का है और साथ ही इसी का ये स्टैंड है। तो हमने इसको निकाल लिया है और साथ ही इसकी ये टटिया हमने इसमें लगा दी है। अब मैं इसमें कार्डबोर्ड डालूँगी। आप जैसे मेरे video अगर रेगुलर देख रहे होंगे तो पता होगा कि मैं हमेशा पेपर कार्डबोर्ड वगैरह का ही यूज़ करती रहती हूँ। इससे मिट्टी की भी बचत होती है और इसका भी अच्छे से यूज़ हो जाता है। मेरे पास मिट्टी इस समय कम थी, क्योंकि अधिकतर मैंने अपनी जितनी भी मिट्टी थी उसका यूज़ कर चुकी थी, मेरे पास जो भी रखी हुई थी। अब इस सीज़न में मिट्टी मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आसपास जो फसलें होती हैं वहाँ से ज़मीन घिरी होती है, तो खाली ज़मीन पे मिट्टी पाना बहुत मुश्किल था। और साथ ही बारिश हो गई थी, जिस जगह खुली ज़मीन थी वहाँ पर भी अब मिट्टी नहीं मिल रही है, क्योंकि वह गीली हो गई है। तो इसके लिए हमें वेट करना पड़ेगा। तो मैं हाल फ़िलहाल ऐसे ही काम चलाऊँगी। आप भी ऐसे जुगाड़ू आइडियाज़ कर सकते हैं मेरे साथ शेयर। और ये आइडिया कैसे लगे तो ये भी करके बताइएगा। ये मेरे पास कुछ बच्चों की बुक्स वगैरह डली थी, तो वो भी अब खाली भरी हुई बुक्सें होती हैं, तो उनको कबाड़ में देने से अच्छा है यहाँ पर यूज़ कर ले तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो बस इसी तरह मैंने अपने कार्डबोर्ड वगैरह जो भी थे सब इकट्ठे करके रखे हुए थे, आज अच्छे से यूज़ हो गए तो मैंने इसको अच्छे से फिल कर लिया है। और फिल करके इसको हम यहाँ भर देंगे, जिससे इसमें मिट्टी जो है वो कम मात्रा में लगानी पड़े। तो ये इस तरह से मैंने इसको फिल किया। अब मेरे पास मिट्टी है उसको मैं डाल दूँगी। मेरे पास इस समय यही मिट्टी थी तो इसको मैंने डाल दिया। साथ ही मेरे पास ये ग्रो बैग में लगी हुई एक मिट्टी थी, इस तरह की चावल की बोरियाँ आती हैं, उसमें मैंने ये सदाबहार का प्लांट लगाया था। तो सदाबहार के प्लांट के लिए मेरे पास दूसरी और जगह है, गमला एक खाली था तो मैं उसमें लगा दूँगी, तो ये अच्छे से वहाँ ग्रो हो जाएगा और साथ ही इसे फेंकना भी नहीं पड़ेगा और इसकी मिट्टी यहाँ पर काम आ जाएगी, क्योंकि इसमें ज़्यादा मिट्टी है और सदाबहार का प्लांट जो है वो अच्छे से भर चुका है, मतलब पूरा अच्छे से ग्रोथिंग हो चुकी है। तो इसको मैं किसी में भी लगाऊंगी तो वो अच्छे से सर्वाइव कर लेगा। तो बस इसका भी काम अच्छे से हो गया और इस मिट्टी को भी मैंने यहाँ पर उपयोग में ले लिया। तो मिट्टी मेरी अच्छी है, इसमें खाद वगैरह सब डला हुआ है, तो बार बार मुझे इसमें कुछ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो इसमें उगाने जा रही हूँ आज मैं पालक। तो पालक तो आपको पता ही होगा बहुत अच्छे से जग, जम जाती है, उग जाती है और उसके लिए ज़्यादा जड़ों की फैलाने की आवश्यकता नहीं होती। आप किसी में भी लगाएँगे तो काट हमारी पालक है वो अच्छे से ग्रो हो जाती है। साथ ही मैंने यहाँ डाला है रिवर सेंट। रिवर सेंट जो होता है नदी या रेत में जो हमारे घर में काम वगैरह कर चलता है तो वो वहाँ से मिल ही जाता है आसानी से। तो इसको भी मैंने इसमें ऊपर से फैला दिया है, जिससे कि हमारी मिट्टी जो है थोड़ी भुरभुरी टाइप की बनी रहेगी। तो ये पालक के बीज हैं मेरे पास, मैं मार्केट से लेके आई थी ये बीज, तो मेरे पास ये मार्केट वाले ही है। अगर आपके पास घर वाले हैं तो उनको भी फिर आप इस तरह से उगा सकते हैं, बहुत ही ईज़िली उग जाएँगे और ग्रो हो जाएँगे। तो ये देखिए अच्छे से मैंने यहाँ क्यारी टाइप बनाना स्टार्ट कर दिया है और मैं इसमें अच्छे से बीजों को फैला दूँगी तो ये अच्छे से ग्रो हो जाएँगे। तो बीजों को अच्छे से फैलाने के बाद आप इस तरह से बीजों को फैला दीजिए और बीज फैलाने के बाद आप इस पर एक मिट्टी की परत बना दीजिएगा। मिट्टी की परत बनाकर इसको अच्छे से बीजों को ढक देंगे तो ये अच्छे से ग्रो हो जाएगी। मैंने इस तरह पालक उगाकर अपने घर में ये आइडिया आपसे शेयर किया। आप भी मेरे साथ कुछ आइडिया शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं कि आप अपने घर में किस तरह से पालक उगाती हैं। तो ये मेरे पास ये खाली पड़ा था, ये इसका भी यूज़ हो गया, मिट्टी का भी यूज़ हो गया और साथ ही आप कम चीज़ों से भी अपने garden को अच्छा हरा भरा बना सकते हैं। तो ये देखिए मेरे पास जितनी भी मिट्टी थी उस मैंने सब इसमें अच्छे से डाल दी है और ये पालक अब ग्रो करने के लिए तैयार है। जब भी मेरी पालक की हार्वेस्टिंग होगी और अच्छे से ग्रो करेगा तो मैं आपसे वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। तो इस तरह आप भी पालक लगाइए और पालक का लाभ घर में लीजिए। पालक खाने में ही जितनी हेल्दी होती है उतनी ही इसके अच्छे बेनिफिट होते हैं और साथ ही ये बहुत ही अच्छे से उग जाती है, ग्रो कर जाती है। इसकी ज़्यादा मेंटेनेंस की कोई ज़रूरत नहीं होती कि इसमें हमें बार बार इसकी देखभाल करनी पड़ेगी। बस आप इस तरह से बीज लाकर डाल दीजिए और अच्छे से ग्रो हो जाएगी। देखिए स्टैंड पे रखने का एक ये भी फ़ायदा था कि अब आप इसको कहीं पर भी रख सकती हैं, कहीं पर भी घुमा कर ले जाइए, कहीं पर भी रखना हो आपको अपनी जगह निश्चित करने के लिए वहाँ इस तरह से ले जा सकते हैं और आप के लिए यह बहुत इजी हो जाएगा। तो देखिए मेरे लिए तो यह बहुत इजी था, स्टैंड पर रखा है, जब मुझे जहाँ जैसे ज़रूरत पड़ेगी उस तरह से मैं इसको उस दिशा में रख दूँगी। और साथ ही इस तरह से हल्के हाथ से आपको पानी देना है जिससे कि हमारे बीज ज़्यादा गहराई में ना जाए और हल्के हाथ से हम पानी देंगे तो हमारे बीज भी एक ही जगह सीमित रह जाएँगे और अच्छे से उगना स्टार्ट कर देंगे। तो यही ही प्रोसेस है पालक उगाने की और बहुत इजी प्रोसेस है। आप किसी में भी पालक उगाइए और लाभ लीजिए, बहुत ही अच्छा होता है। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर बताइएगा और साथ ही अपने अनुभव शेयर कीजिएगा। आप मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं और अगर आप वीडियो पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching my video और इसी तरह आप मुझसे जुड़ते रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।